टेक इंडस्ट्री के अंदर machine learning और Data Science से रिलेटेड jobs बहुत ज़्यादा हाई पेइंग होती है और इन jobs की बहुत ज़्यादा डिमांड है इंडस्ट्री में क्योंकि स्किल्ड लोग बहुत कम हैं। इसके साथ साथ एक प्रिडिक्शन है कि 2025 तक इंडिया के अंदर Data Science का जो सेक्टर है वो 16 बिलियन डॉलर से ग्रो कर रहा होगा। Hi everyone and welcome to Apna College. और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Data Science क्या होता है और अगर हम खुद Data Science सीखना चाहें तो उसका क्या स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस रहेगा, क्या roadmap रहेगा। अब हम में से अगर किसी ने नेटफ्लिक्स चलाया होगा, प्राइम वीडियो चलाया होगा या यूट्यूब चलाया होगा तो वहां पर हम वीडियोस देखते हैं और हमने आज तक जैसी भी वीडियोस देखती हैं उस हिसाब से हमारे लिए नई वीडियोस कुछ प्रिडिक्ट होती हैं कि आप इसके बाद ये वाली वीडियो जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा हम ईमेल यूज करते होंगे तो उस पर स्पैम में कुछ मेल्स आती होंगी, मतलब ईमेल खुद ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेता है कि कौन सी जो मेल्स है वो स्पॉन्सर्ड है या कौन सी मेल्स ऐसे ही प्रमोशन के लिए हमें भेज दी गई हैं। इसके साथ साथ हम फोन चलाते हैं तो फोन पर चैटिंग करते टाइम, किसी को मैसेज करते टाइम, कुछ लिखते टाइम अगर हम स्पेलिंग गलत कर देते हैं तो ऊपर सही स्पेलिंग हमारे कभी-कभी स्मार्टफोन्स के अंदर डिस्प्ले कर दी जाती है। तो ये जो ऑटो करेक्ट का, ऑटो कंप्लीट का ये जो फीचर होता है फोन्स के अंदर, ये भी Data Science की देन है। अब Data Science का बेसिक मतलब होता है कि काफी सारा डेटा कलेक्ट करना, उसको एनालाइज करना यानी उस पर काम करना, उसमें पैटर्न ढूंढना और साथ में उसके कुछ इंसाइट्स दे देना, यानी उस डेटा से ढूंढ कर हमने कौन सी नई चीज ढूंढ कर निकाली है। जैसे अगर हम नेटफ्लिक्स चलाते हो तो उस पर हम मोस्टली अगर हॉरर मूवीज देख रहे हैं या फनी मूवीज देख रहे हैं तो नेटफ्लिक्स अगली जो मूवी हमें प्रेडिक्ट करके बताएगा बहुत हाई चांस है कि वो एक हॉरर रिलेटेड मूवी होगी, या अगर हम कॉमेडी मूवीज देखते हैं तो वो एक कॉमेडी रिलेटेड मूवीज होंगी। तो इस तरीके से जब डेटा से इंसाइट्स निकाले जाते हैं, जब डेटा से यूजफुल इंफॉर्मेशन निकाली जाती है, वो Data Science का प्रोसेस होता है। अब artificial intelligence, machine learning, deep learning जैसी अगर हमने टर्म सुनी है तो ये सारी की सारी चीजें Data Science का पार्ट है। Data Science में तीन पार्ट्स होते हैं। पहला होता है डेटा को कलेक्ट करना, दूसरा डेटा को एनालाइज करना, तीसरा उससे कुछ इंसाइट्स निकालना और उन इंसाइट्स को बिजनेस प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए यूज करना। आज के डेट में सोशल मीडिया बहुत ज्यादा है, इंटरनेट बहुत ज्यादा है, तो हर सेकंड में हम इतना ज्यादा डेटा स्टोर करते हैं कि उसकी हद नहीं है। पहले जब इंटरनेट नया नया आया था या जब टेक्नोलॉजी लोग इतना यूज नहीं करते थे तो डेटा बहुत कम होता था और डेटा को हम स्प्रेडशीट की फॉर्म में, एक्सेल की फॉर्म में लिखा करते थे। अब एक दो लोग कंपनीज बिठा देती थी जो इस डेटा को एनालाइज करते थे, क्योंकि बहुत कम डेटा है तो कम लोग चाहिए। लेकिन आज की डेट में डेटा इतना ज्यादा बढ़ गया है कि आज डेटा डेटा नहीं है, डेटा बिग डेटा बन गया है। डेटा लेक्स, डेटा वेयरहाउसेस जैसे कॉन्सेप्ट्स आ गए हैं और आज इंसान काफी नहीं है उस डेटा को एनालाइज करने के लिए। आज ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं, ऐसी ऐसी मशीन्स हैं, ऐसी ऐसी एल्गोरिदम्स हैं जो हमारे लिए उस डेटा को एनालाइज करती हैं। तो ये सारी चीजें होती हैं Data Science के अंदर और Data Science की हेल्प से हम बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें कर सकते हैं।
एक तो हम बिजनेस प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, दूसरा हम मजेदार प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं, तीसरा रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को बहुत ही अच्छे, बहुत ही क्रिएटिव तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अब Data Science को स्टेप बाय स्टेप सीखने का जो प्रोसेस है उसमें पाँच स्टेप्स आते हैं। सबसे पहला स्टेप है लर्निंग अ programming लैंग्वेज। अब दो सबसे फेमस programming लैंग्वेजेस हैं Data Science के अंदर, पहली है पाइथन जो सबसे ज्यादा लोग यूज करते हैं Data Science में, और दूसरी है आर। अब आर भी एक बहुत अच्छी programming लैंग्वेज है, लेकिन पाइथन मोस्टली लोग इसलिए यूज करते हैं क्योंकि पाइथन में लाइब्रेरीज बहुत ज्यादा हैं, आपको इनबिल्ट रिसोर्सेज बहुत ज्यादा मिलेंगे, तो मेहनत थोड़ी सी कम करनी पड़ेगी और आउटपुट या रिजल्ट जो है वो बहुत अच्छा आ रहा होगा। अब पाइथन अगर हम सीखने जा रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि हमें पूरी की पूरी पाइथन सीखनी है, हमें बेसिक पाइथन सीखनी है जिसमें लूप्स हमने सीख लिए, बेसिक डेटा टाइप्स क्या होते हैं, वेरिएबल्स कैसे डिफाइन करते हैं, ये सारी चीजें हमें पाइथन के अंदर सीखनी है। साथ के साथ दो इंपॉर्टेंट लाइब्रेरीज हैं, पहली है नमपाई और दूसरी है पांडास। अब ये दोनों जो लाइब्रेरीज हैं वो डेटा पर काम करने के लिए यूज होती हैं, तो पाइथन के अंदर हमें इन दोनों लाइब्रेरीज के बारे में पता होना चाहिए। दूसरा स्टेप है लर्निंग स्टेटिस्टिक्स। तो जो बेसिक स्टेटिस्टिक्स हमने सीखा होगा नाइन टेंथ में, इलेवन ट्वेल्थ में स्कूल के अंदर, जिसमें आ जाता था हमारा मीन मीडियन मोड, साथ के साथ स्टैंडर्ड डिविएशन, वेरिएशन, ऐसे जो छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स थे इनको हम रिवाइज कर सकते हैं। अगर हमें इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स ली थी और हमें पहले से याद है तो बहुत ही अच्छी बात है, फिर इतना रिविजन की जरूरत नहीं है। तो ये बेसिक स्टेटिस्टिक्स हमें आने चाहिए। तीसरी चीज जो हम सीख सकते हैं वो है डेटा विजुअलाइजेशन। अब डेटा को हमने देख तो लिया, लेकिन वो जो बड़ी-बड़ी टेबल्स फॉर्म होंगी, वो जो बड़ी-बड़ी एक्सेल शीट्स फॉर्म होंगी, उनको पढ़ना, उनके बारे में सोचना बहुत ज्यादा मुश्किल है। तो डेटा को विजुअलाइज कर सकते हैं, ग्राफ बना सकते हैं डेटा के, टेबल्स बना सकते हैं डेटा के, चार्ट्स बना सकते हैं डेटा के। तो अब इन सारी चीजों को, मतलब डेटा विजुअलाइजेशन को यूज करने के लिए पाइथन के अंदर दो और लाइब्रेरीज होती हैं। पहली होती है मैटप्लॉटलिब, दूसरी होती है सीबॉर्न। हम इन दोनों लाइब्रेरीज के बारे में पढ़ सकते हैं, इनके बारे में बेसिक यूजेज कैसे करनी है वो सीख सकते हैं। चौथी चीज होगी machine learning के बारे में सीखना। machine learning यानी बेसिक मैथ्स किस तरीके का यूज होता है machine learning में और क्या-क्या बेसिक एल्गोरिदम्स हैं उसके बारे में अगर हम सीख लेंगे तो काफी अच्छे से समझ पाएंगे Data Science का और उस पर एल्गोरिदम्स लगाने का, एनालिसिस के प्रोसेस को। अब machine learning पर हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है कि machine learning क्या होती है, साथ के साथ कैसे roadmap रहेगा machine learning को सीखने का। तो अगर आप वो सीखना चाहते हैं तो उसके लिए आप इन वीडियोस को रेफर कर सकते हैं। पांचवा और सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप रहेगा इस प्रोसेस में एक प्रोजेक्ट को करना। अब Data Science को सीखने का सबसे अच्छा तरीका है Data Science को करना, और वो कैसे कर सकते हैं? वो कर सकते हैं हम एक प्रोजेक्ट की हेल्प से। अब जब भी हम एक प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट करते हैं तो उसमें हम बहुत सारे कॉन्सेप्ट सीख जाते हैं, एज कंपेयर टू कि हम कुछ वीडियोस देखते रहें, कुछ थ्योरी सीखते रहें। उससे अच्छा है कि हम एक बहुत अच्छा सा प्रोजेक्ट कर लें और उसमें काफी सारे कॉन्सेप्ट हम सीख जाएंगे। अब प्रोजेक्ट्स के लिए हम कैगल नाम की एक काफी फेमस वेबसाइट होती है Data Science की कम्युनिटी में, machine learning की कम्युनिटी में, इस कैगल साइट पर हम जा सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे हमें डेटा सेट्स मिल जाएंगे। अब पहले से कलेक्टेड कुछ डेटा है और वो हमें मिल जाएगा। अब उस डेटा को यूज करके हम काफी सारे प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं।
दूसरों के डेटा को भी हम देख सकते हैं, दूसरों के कोड को हम देख सकते हैं और उसकी हेल्प से हम वहां पर जाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट्स की, डिफरेंट डिफरेंट असाइनमेंट्स की। अब अगर मैं अपना एग्जाम्पल लूँ तो कॉलेज के अंदर machine learning से रिलेटेड मैंने और मेरा एक बैचमेट है, हमने क्या किया था, प्रोजेक्ट के लिए हमने ट्विटर का डेटा कलेक्ट किया, तो खुद से डेटा कलेक्ट किया और उसको फिर एनालाइज किया। तो ट्वीट्स हमने कुछ कलेक्ट किए थे और उससे कितने ट्विटर पर बॉट्स यूज होते हैं, कितने बॉट्स नहीं यूज होते, मतलब कितने ट्वीट सच होते हैं, कितने झूठ होते हैं, उसका हमने कुछ एनालिसिस किया था और काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट था। इवन कुछ हद तक हमने उस प्रोजेक्ट को पब्लिश भी कर दिया था। तो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है और आज भी उस प्रोजेक्ट को मैं अपने रेज्यूमे के अंदर लिखती हूँ बिकॉज प्रोजेक्ट से काफ़ी सारे ऐसे कॉन्सेप्ट से, machine learning से रिलेटेड, Data Science से रिलेटेड जो मैंने और मेरे बैचमेट ने सीखे। अब आप भी ऐसा ही कोई प्रोजेक्ट बना सकते हैं और उस प्रोजेक्ट को अपने रेज्यूमे में भी लिख सकते हैं, जिसको आगे जाकर प्लेसमेंट्स के लिए आप दिखा सकते हैं, इंटर्नशिप्स के लिए दिखा सकते हैं, एंड साथ के साथ Data Science से रिलेटेड, machine learning से रिलेटेड तो हमारी प्रैक्टिस हो ही रही होगी। आई होप कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो। इसके साथ साथ अगर आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड, डीप लर्निंग से रिलेटेड वीडियोस चाहिए तो उसके बारे में आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring.